अगर आपका क्रेट पॉइंट डिक्रीज हो रहा है और आपको काफी दिक्कतों का सामना करना पर रहा है दोस्तों तो आप समल जाएगे मैं वर्वत्री बाड़े आपका सौगत करता हूं टेकिनिकल नौलजी रूम के इस चैनल में नमश्कार अगर आपका क्रेट पॉइंट अच्छा है और आप इंफ्लूएंस एक्टिविटी और प्रोफिशनलिजम ओरिजिनालिटी के वज़े से आपका क्रेट पॉइंट हर वेडनेश डे घरते जा रहा है तो आप जल्दी से जल्दी समालिया इसे क्योंकि ये आपका अकाउंट को वापस ब्रोंज ब्लॉगर बना देगा अगर आप सिल्वर ब्लॉगर है तो तो अगर आप आपके रोज पोस्ट पब्लिश हो रहे हैं तो किसी किसी के नहीं हो रहे हैं देखी अगर आपके हो रहे हैं तो आप इन चीजों का पूरी तरीका से ध्यान रखें पहला हिस्टोरिकल ट्रेंड का हिस्टोरि इसको ही सही रखना परेगा तभी आपका historical trend सही रहेगा और इससे आपका वो credit point decrease नहीं होगा second चीज है offline नहीं हो रहे हैं आपके पोश्ट कि rule change होने के बाद credit point ज्यादा decrease हो रहे हैं अगर आपको ध्यान रखना पड़ेगा है कि आपका offline तो नहीं जा रहा है कोई पोश्ट offline जाने से आपको काफी सारे दिखको तो और credit point काफी नीचे चले आएंगे आपके और पहले जिससे credit point decrease होते थे जैसे 5 15 20 लेकिन अब उसे बढ़ा कर दिया गया है फाइफ का जो था 15 जो 10 का था उसे 25 जो 25 का था उसे और ज्यादा कर दिया गया है तो आपको ध्यान रखना होगा कि आप credit point को ज्यादा गिरने ना दे आपको all time credit point चेक करना होगा अगर आपको post offline जा रहे हैं या फिर आप कुछ पिल्गारिजम का या मितल चीटिंग का कुछ उपयोग कर रहे हैं तो आपको ध्यान रखना पर रहे हैं कि आपका credit point ज्यादा घटी ना घटने से आपका account काफी दिनों के लिए बैंड हो सकता है और आपकी income भी काफी घट स रखती है तो चलिए मैं third point यह बात करता हूं अगर आप पोश्ट में plagiarism का इस्तमाल कर रहे हैं तो रुख जाएए और अभी क्योंकि यह आपको problem करेगा बाद में क्योंकि suppose plagiarism great point deduction करता है वह भी 20 point deduct कर देता है अगर आपको great point 100 है तो सीधा 80 point पर आ जाएगा जोगी काफ पूरी तरह कैसे ध्यान हो और इसे ध्यान रखिए अगर आप मेरी हर वीडियो रेगुलर्डी लेखते होंगे तो आपको एक पॉइंट काफी common मिलता होगा कि मैं all time आपको historical trend की बात करता हूँ दिखता हूँ जैसे कि influence, activities, professionalism और originality को सही करने के बात करता हूँ क्योंकि य इस खेल खेलता है यही चार चीज पर आपको फशागर रखता है और यही चार चीज के उपर ही यूशी डिपेंडेंट है दोस्तों तो आपको यह चीज अच्छी रखनी होगी और जाते जाते आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकूल ना भूले क्योंकि आपको करत कर सकता है फूचर में और इस वीडियो को ज़रू लाइक करें इन दी एंड और थैंक यू तोस्तों इस वीडियो को पूरी तरीका से देखने लिए